हे गाइस हाय मैंने सोचा थोड़ा सा आज फ्रेश एयर लिया जाए, जब बातचीत ही करना है यहाँ बैठ के तो फ्रेश एयर में बातचीत करते हैं कुछ। आप भी जाए, बाहर मत जाए, बहुत स्थिति ख़राब है। आप घर पे ही ऊपर छत पे जाकर फ्रेश एयर लें। तो आज का टॉपिक ये है कि एक actor बनने के लिए क्या क्या ऐसा चीज़ जो आपके अंदर है, वो होने से ज़रा प्रॉब्लम हो जाता है। बेसिक चीज़ जो आपको अपने अंदर से हटाना है, क्या है वो? जैसे कई लोग मुझे पूछते हैं या फ़ोन करते हैं या जब भी बातचीत होती है, जब भी मैं क्लास लेता हूँ, वो कहते हैं, सर, हमें ऐसा लग रहा है कि मतलब खुल नहीं पा रहे, बोल नहीं पा रहे, या सर मतलब हिचकिचाते हैं बहुत। या फिर कभी कभी होता है कि मैं क्लास में किसी को बोलता हूँ कि यार कौन जा रहा है पहले, तो आपने देखा होगा हमेशा ऐसे होता है कि एक शायद कोई होता होगा जो सबसे पहले खड़ा होता है, या आप कभी शायद खड़े हो ही नहीं पाए, या कभी कभी होता है ग्रुप में कौन जाएगा कौन जाएगा, सब एक दूसरे की तरफ देखता रहता है। तो ये अंदर एक shyness होता है, बहुत ज़्यादा शाई होते हैं हम, जिसके वजह से जब इंट्रो देते हैं, ऑडिशन देते हैं या पहली बार स्टेज पे जाते हैं, तो वो shyness जो है वो बहुत होता है हमारे अंदर। तो उसको कैसे हटा जाए, वो बिल्कुल जब आप आ, जो आपको जिस वक्त अगर आप परफॉर्म कर रहे हैं, आप acting करते हैं, आप गाना गाते हैं, आप जब दूसरों के बारे में सोचेंगे, हम बहुत दूसरों के बारे में सोचते हैं, इसीलिए बहुत शाई होते हैं कि हम, मैं अगर ये करूं, मैं अगर छत पे बैठ के आज ये बातचीत करूं तो ये एपिसोड लोग देखेंगे नहीं। मैं तो लाइट लगा के ऐसे रूम पे बैठ के बात करता हूँ, लेकिन शायद अभी छत पे बैठा हूँ तो आवाज़ ठीक नहीं है तो ये एपिसोड लोग ना देखें। लेकिन मेरा मन हुआ कि मैं हाँ आज छत पे आके बैठूँ और आज कुछ करूँ। अगर शायद हो सकता है कोई यहाँ पे कबूतर उड़ा रहा है, कोई वहाँ पे और कुछ देख रहा है और कुछ कर रहा है, लेकिन अगर आप जैसे ही सोचेंगे कि दूसरे, दूसरा जो आपके सामने है या आपको कोई देख रहा है, आपके घर में जो भी है, तो उनके बारे में जैसे ही सोचेंगे आप शाई हो जाएंगे अपने अंदर से। तो जब भी आपको लगता है यहाँ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए परफॉर्मेंस और कुछ नहीं, तो उस वक्त उसको कीजिए। ऐसे कई बार होता है, मैंने अपने सीनियर्स से सुना है या ग्रुप में जहाँ पे काम करता था, जो एक्टर्स मेरे को एक्टर्स रहे हैं, कभी-कभी काम पे कॉलीग्स हैं, मैंने भी खुद देखा है कि हम जब एक नाटक कर रहे हैं या फिर एक कोई फिल्म का स्क्रिप्ट मिल गया तो बस में जा रहे हैं, ट्रेन में जा रहे हैं, अचानक देखा कि किसी कोई हम पे देख रहा है, कोई मुझे देख रहा है, क्योंकि मैं ऐसे अपने मन में ही कुछ कर रहा हूँ, ऐसे ही चलता रहता है अंदर, तो लोगों को लगता है ये पागल है। लोगों को लगे लोगों को लगने से क्या होगा? मैंने जब शुरू किया था, बिल्कुल शुरू शुरू में तो मुझे भी बहुत लोग बहुत कुछ कहते थे। और क्या पता अभी भी कहते होंगे। लेकिन आप अगर वो सोचेंगे कि लोग क्या सोचेंगे, लोग कुछ नहीं सोचते। बस हम सोचते हैं कि लोग क्या सोच रहे हैं। जब आप किसी मुकाम पे पहुँच जाएँगे तो आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा। तब जिसने आपके पीछे कहा था बड़ा आया, वीडियो बना रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, acting कर लेगा, घर पे पैसे नहीं acting करने चला। ये सब कुछ कहेगा आपको। लेकिन वही आदमी जब आप कुछ बन जाएँगे, आपको आके कहेगा, भाई, उन दिनों तू वो करता था ना, इसलिए आज तू ये बन पाया। बहुत बढ़िया। अरे देखो, ये मेरा भाई है, सब बदल जाएगा। दुनिया पूरा ऐसे यहाँ से वहाँ। लेकिन आपको ये सब कुछ सोचना नहीं है और कीजिए, एक दिन में नहीं होगा। सालों की बात है ये। आप किसी भी बड़े आर्टिस्ट से, जो बड़े actor हैं, जिनको आप मानते हैं, उनकी बात सुन लीजिए। सालों तक चलता है ये। और फिर धीरे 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 होता है। क्या हर actor जो बड़े एक्टर्स हैं, जिनको देखते हैं आप हॉलीवुड हो, बॉलीवुड हो, किसी भी फ़िल्म इंडस्ट्री से हो या कोई भी थिएटर आर्टिस्ट हो, वो क्या एक टेक में एक बार में कर देते हैं? थिएटर में कितनी बार रिहर्सल होती है? तब जाके धीरे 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 सब कुछ ग्रो होता है। या फिर आ, कोई फ़िल्म चल रहा है तो उस फ़िल्म में जो टेक तो क्या एक टेक में हो जाता है सब कुछ? आपको लगता है? कभी नहीं होता। जो कोई भी कहीं पे भी पहुँच जाए, कुछ भी कर ले, लेकिन वो धीरे धीरे ही होता है। और कोई भी चीज़ एकदम चुटकी में ऐसे कर लेंगे, बिल्कुल नहीं होता। तो अपने अंदर से ये जो डर है उसको हटाएँ और जो shyness है आपके अंदर तो उसके लिए मुझे लगता है कि आपको जब भी लगता है कोई परफॉर्म करते टाइम कि ये अभी नहीं करना चाहिए, लोग सुनेंगे, लेकिन उसको कीजिए। अपने आप के जो अंदर में, जो अंदर में आपका एक और आप है ना, एक सेल्फ है ना, उसको दबा दीजिए ऐसे पकड़ के, कहीं नहीं करना है अभी, और कीजिए। तभी देखेंगे आप ग्रोथ होगा। आप कुछ दिन करें, जैसे इंग्लिश बोलने में प्रॉब्लम होता है बहुत लोगों के लिए, मेरे लिए भी है, ऐसा नहीं है, सब लोगों के लिए है, ये एक स्किल है। इंग्लिश मैं नहीं बोल पाता इसलिए मैं actor नहीं बन पाऊँगा, किसी ने कभी नहीं कहा। तो इसके बारे में भी ध्यान ना दें। वो इंग्लिश एक स्किल है। अगर आपके पास आप दो चार भाषा और जान लेंगे, जैसे मराठी जान लूँगा तो सारे महाराष्ट्रियन से मैं बात कर पाऊँगा मुंबई जाके, या मैं कनाडा या फिर तेलुगु, तमिल, असमीज, मणिपुरी, जो भी जान लूँगा वहाँ जाके लोगों से बात कर पाऊँगा, बस यही बात है। बाकी ये आपके ऊपर है। आप जानना चाहें तो जानने की इच्छा कम नहीं होनी चाहिए। जानना बहुत ज़रूरी है, सुनना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए जानते रहें चीज़ों को, समझते रहें, लेकिन ये कभी मत सोचें कि आपको इंग्लिश नहीं आती, आप actor नहीं बन सकते। ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत लोगों का ये वहम है, लेकिन आ, ऐसा कुछ सच में है नहीं। और आप न्यूज़पेपर्स पढ़ें अपने भाषा जो है उसको डेवलप करने के लिए, जो भी आप जहाँ से भी है न्यूज़पेपर्स पढ़ें, चीज़ों को देखें, समझें, जानें, वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसलिए इस shyness को हटा दें और प्रैक्टिस करना है तो खुद से आईने के सामने खड़ा हो जाए, प्रैक्टिस करे, अकेले में प्रैक्टिस करे, दिन भर प्रैक्टिस करे, लगातार प्रैक्टिस करे, इतना प्रैक्टिस करें कि मतलब आप ही बेस्ट है, आपको बेस्ट बनना ही है, उस तरह से प्रैक्टिस करें। ऐसा नहीं होता acting कि बचपन में जब हम पढ़ाई करते थे दो घंटा सुबह दो घंटा शाम को पढ़ लिया, हो गया, नहीं होगा। This is a process, ये एक प्रोसेस है, जिंदगी का एक हिस्सा है अभिनय, क्योंकि अभिनय के अंदर, acting के अंदर जिंदगी का हर पार्ट है, कुछ भी इस फॉर्म फॉर्मेट से बाहर नहीं है, कुछ भी नहीं है, एनीथिंग। अगर एक धूल या फिर आप कहते जमीन आसमान, कुछ भी नहीं है इसके बाहर, सब कुछ है। क्योंकि आफ्टर ऑल acting जिंदगी का एक रिक्रिएट करते हैं हम, acting में हर चीज को रिक्रिएट करते हैं, जिंदगी के जितना करीब जाते हैं वो कहते हैं उतने अच्छा actor हैं। तो इसलिए ये भी ना सोचे कि दो चार घंटा करने से ही, दो घंटा सुबह कर लेंगे, कुछ कर लेंगे तो आपका जो अंदर का shyness है वो चल जाएगा, आप acting सीख जाएंगे। बिल्कुल नहीं। इस प्रोसेस में रहे, सोचते रहे, करते रहे, दिन भर इसके अंदर रहे, धीरे धीरे होगा। लोग पागल कहेंगे, कहे, कहने दो, कुछ तो लोग कहेंगे, है ना। सो ये BreadButter Talks है, यहाँ जो मुझे लगेगा मैं आपकी आ, दिल की बात, मन की बात, वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं, बाय।